हेलो गाइस वेलकम टू तो यूटूब चैनल आप टीम्स फ़ार दिन अभी हम जिस मैच के बारे बात करने बाले हैं वह कल होने जाना वाला मार्श कप का मैच जो की होने जाना निव साउथ वेल्स और विक्टोरिया के बीच में तो यह मैच होने जाले सिड्निक रिकेट ग्राउंड पर जहां पर आज ही जो सिफिट सिल्का मैच है वो खतम हुआ है मतलब यह तो खतम होना चाहिए था एक दिन पहले लेकिन आपको पता ही होगा कोवीड के चलते कुछ इशूस आये थे इसलिए एक दिन लेड मैच सुरू आएंगी क्योंकि चार दिन का मैच हुआ है भले ही रुकावटे आये हो रेगुलरली मैच नहीं हुए हो लेकिन यह भी याद रखना पड़ेगा कि बारिज भी हुआ था बीच में तो उसका भी कुछ एफेक्ट पर सकता है और कुछ हद तक कुछ चीजें बदल सकती है जै चीजें में जितने मैच के लिए हैं किसी फॉर्माट में वह एक दूसरे के अगेस्ट भी कहला है अभी तक सिफिल्ट सिल्के जो पहले मैच का हम एक मैच का वाद बहुत ही बुड़े के सिफिक्टोरें नहीं हराया था उसके बाद उसी ग्राउंड पे एक दो दीन बाद म मैं आज जाके जब में वीडियो बनाना हूँ आज जाके दूसरा जो सेफिट जिल का मैश था जो कि सिड्नी की कराउन पे था जो कि नियू सॉफिस का घर है वहां पे हुआ वो ड्राव हुआ अभी यह चौथा मैश है जो भी अब एक दूसरे के साथ ही यह तीम तुनों टीम में खिलने वाली है ठीक है तो काफी सारी चीजे सिमिलर रहने वाली है फिर भी अगर आपने वो मैश के वैडियो नहीं देखा हो तो मैं फिर से रिपीट करवा दूँगा लेकिन बहुत ज्यादा डीटेल में नहीं बताने ही कोशिश रहेगी यहां पे जो चीजे नहीं है उनिक के बाड़े में हम ज्यादा फोकस करेंगे वेजर क्लावडी रहेगा लेकिन बाड़िस के चांसे मुझे नहीं दिख रहे हैं सिकेंड हा इनिक्स खतम होते होते साथ आपको बाड़िस दिख जा लेकिन मैश पूरा होगा यह पकर के चल सकते हैं आप फिलाहल के लिए इसके बाड़े में किस तरह से हमें रियाट करना चाहिए हमें हम वह आगे डिसक्स करेंगे बाकी यह कुछ परफॉर्मर्स है अगर आप चाहे तो देख सकते हैं मैं डिरेक्ली आ जाता हूं और फिर से उसी सिक्सन पे आ जाते हैं कि जब यह दो रोटी में आमने सामने हु तो करेंट स्कॉर्ट मेंबर्स में से आपको कोई भी मिलने वाले है नहीं लगिन बहुत सारे चेंजिस होते हैं कि दोनों ही टीमों में ना इंटरनाशनल पेर्स काफी रहते हैं तो जाहिर सी बात है वह मुचरोट अवे लेवल होते नहीं है तो उनको आप कॉंसिर नाही क अगला मैश यह हुआ था सिट्नी में वापस से निव सौथ इस की बैटिंग इस आपर अच्छी नहीं रही थी हमने पहले भी यह चीज अब्सरब करा था कि सदर लैंड बहुत ही बढ़ जारे कॉंड होड करते हैं लेकिन वह एवलेबल है नहीं तो बात अकरकर फाइदा विक्टोरिया ने यहाँ पर कर लिया था चेस 26 ओबर में ही बाकी मैट शॉट जो करएंड स्कॉर्ट में अवलेबल है यही अभी तक लौते प्लेएर वहाई मिले हैं जो दोल्ट मैश विलाने के बाद जो करएंड स्कॉर्ट में हैं अच्छा अगला मैश फिर से हैं सिड् तो इनकी वापसी हो रही है तो आपकी एक जाना पहचाना नाव आपकी तिया बागी हैंड्सकॉम के परफॉर्स नहीं कर पाई लेकिन पैटर्सन, हेंड्री केस, डानियल सेम्स यह आपको परफॉर्मर के उप में देख जाते हैं यह तीनों ही अभी आवेलेबल हैं विक्ट में यहाँ पर क्या हुआ यहाँ पर विक्टोर्या ने बनाया था ठीक ठाक से स्कोर है बहुत बढ़ा नहीं 265 लीड करने वाले प्लेयरों में आपको हैंड्सकॉम दिख जाते हैं बैट शॉट दिख जाते हैं फ्रेजर मगरग जो अभी इंप्लूट करे गए हैं स्क्वा यहाँ पर 77 यहाँ पर 98 याद रखना है यह लिमिटर अबर गेम है यहाँ पर इतिये स्कोर्स बहुत बढ़े माने जाएंगे और बागी मैट शॉट के यहाँ पर हाइस रन स्कोरर थे जो हमेशा ही मेलबड के ग्राउंड पर एफेक्टिव होते हैं यह हमने आप पहले ही बोलोडों मेंसे सिर्फ आपको पैटरिंसन दिख जाएंगे और बाकी कोई यहाँ पर अवेलबल नहीं है विक्टोर्या ने 259 बनाया था लीड करने वाले में से हैंट्सकॉम मैट शॉट है ही बाकी पैटरिंसन को यहाँ पर पैटरिंसन को यहाँ पर पैटरिंसन कोई पर नहीं है तो पैटरिंसन ने लास्ट जो मैटरिंसन ने खेला था भले ही वह मिल्बर्ड का ग्राउंड रहा हो लेकिन उनके कॉंट्रिबुशन से हैंट्सकॉम्त है रहती हैं बाकी मैट शॉट यह दोलों हमेशा ही अच्छा करते हैं जो का हमने पहले भी देखा हुआ है मि बहुत स्थारी प्लेयर्स अवेलेबल नहीं है और बहुत जादा क्रिश्टल प्लेयर्स बताने के लिए कुछ नहीं है ठीक है प्लेयर सी बात है कि होगी बहुत सारे ऐसे प्लेयर्स हैं जो इस फिक्चर में पहले पाट दे चुके हैं या तो इंटरनाशन डियूटी के च देखा है डादा कंसिस्टन नहीं रहा है लेकिन मोजे संद्रीकिस के आपने देखा है 43 का उसत भी उनका यहां पर है विक्टुरिया के तरफ से कोई भी करेंट स्कॉर्ड में बताने के लिए नहीं है सिवाए पीटर हैंसकॉम के पीटर हैंसकॉम बहुत बड़ा स्कॉर उ और यह चीज हमने शेफिट सिल्फ में भी कुछत तक डिस्कॉफर करा था आपको जादी होगा और कुछत तक वो काम पे भी आया था तो जो भी हो यह कुछ स्कॉर्स हैं बाकी कुछ खास बताने के लिए यहां पर है नहीं बोलिंग में बात करी जाए तो करेंट कोई नहीं है यहां से सदर्लेंड थे लेकिन वह भी कोविट के चलते बाहर हो चुके हैं तो अफकोर्स कोई रिकॉर्स में होल्ड करने वाले प्लियर्स हैं नहीं और इसी लिए हिट्ट की बाते भी हमने यहां पर बताया है कि जादा आप डेलिवेंट कुछ यहां पे तो हब हमें आना पड़े का ग्राउंड से और देखना पड़े कि क्या कुछ रिकॉर्स हमें मिल रहे हैं तो काफी सारे नए चेहरे आपको देखने को बिलेंगे तो थोड़ा बहुत जो रिकॉर्ड है अगर उसमें से ही हम कुछ धून पाते हैं तो देखते ही कुछ रहा ह ग्राउन में अगर हम बात करें तो यहां पे लेकिन हमें एक्टिफ प्लेर्स में रहेंगे जैक एडवर्स मोजेस हंड्री केस डानियल हुजेस का डिस्पैटर सल इन में से यह दोरों गए नाव आपने उबर भी देखे हैं चलिए सिविट्स के मैशिकों तो नहीं चले थे वो रिडबॉल रिकर्ड में नहीं चले कर पाई थे अभी हम साथा कुछ बता नहीं सकते हैं उनके फॉर्म के बारे में क्या फॉर्म से वो गुजर रहे हैं लेकिन रिकॉर्ड जो हैं इनके बहुत ही बढ़िया है हिट तो हेड में भी और ग्राउंड में तो लगभग डबल होता जा रहा है जब हम आवरेज की बात कर रहे हैं तो काफी consistent भी रहे हैं आप देख सकते हैं साथ में से पांच मैंच भी इन्होंने 50 प्लस स्कोर बना कर रखा हुआ है इसके अलाबा जैक एर्वार्ड बहुत consistent नहीं है लेकिन उन्होंने जादा 100 मार कर रखे हैं 50 प्लस स्कोरों से Curtis Madison इन चारों में से सबसे कम इनका ही है आप कह सकते हैं एक 50 प्लस स्कोर है और 33 का उसाए लेकिन काफी बड़े-बड़े averages जो हैं हमें देखना को मिल रहे है इन batsmenों से बाकी अगर bowling की बात करिये जाए तो Daniel Sam's का नाम यहाँ पर आता है पांच मैंच साथ विकेट और स्ट्राइक रट भी ठीक ठाक है बहुत खास कुछ नहीं शॉन अबार तो अलग लगल पर करते थे लेकिन वह अविलेबल नहीं है देखते हैं इस राउंड मैंच कैसे कैसे होते हैं ठीक है मैं बार-बार कह रहा हूं यहां पर बहुत सारी चीज आपको ऐसे मिलने की ज्या यह पर्टिकुलर्डी इसी ग्राउंड पर नहीं भी हो सकता है ठीक है यह दूसरे किसी ग्राउंड पर भी मैचिस हो सकते हैं लेकिन सिड्नी का मैच है जो आपके चला है चाहे वो सिड्नी क्रिकेट राउंड हो जा दूसरा कोई ग्राउंड हो तो वही है ठीक है तो यहां वापस से जैक इडवर्स, पेसर्स का जादा यहाँ पर रिकट्स है, स्पिनर्स का थोड़ा कम, दूसरी एलिक्स पर आएंगी तो चेसिंग टीम चेज नहीं कर पाई, ऊपर भी आमने ऐसा ही देखा था, चेसिंग टीम चेज नहीं कर पाई थी, उस बार न्यू साथ वेस थी इस बार न्यू साथ वेस जीत गई, बोलरों में से आपको डैनियल सैंप दिख जाते हैं, जो यहाँ पर दो विगर निकल रहे, बाकी माई की एर्वर्स है, यह जैक एर्वर्स नहीं, जिन्होंने बोडिंग करा था, उसके बाद कुईसलंड बना म साथ अस्ट्रिया का पिछले सेजन में जो मैशेस हमें देखनों के मेले थे, निवसाथ बना म धिक्टो लिया का है, वह भी मैना पूपर दिखा दिया, और लास्ट दो बैसे के अगर हम बात करें, तो कौइसलंड बना म निवसाथ बना मैश का मैश होगा, कौइसलंड को 203 पर डिप डिप सकते हैं, स्टर, कमिन, हैजलवूट, लेओन, तो इनके बारे में बताएं कोई फाइदा है नहीं, तो इनसे आप कॉंपेर नहीं कर सकते हैं, सही है, तो यह अगर ऐसी बोलिंग सामने आएगी, तो जाइट सी बाद है, वीसी भी डोमेस्टिक टीम के लिए कुछ कर पाना म यह था पिछले सदन का पहला मैस, ओवरॉल पहला मैस और इस ग्राउंड पहला मैस, तो देखे होगा है तो दिखिए, पहले जो मैसे होते हैं, वहां पर डाली को नहीं देखना है थेगा, लेकिन, जैसे ही आप आखिर के एक दो मैसे में आजाएंगे, नोटिस करो थीक है, यह था सेकेंड लास्ट मैशिस ग्राउंड पर डैनी उजिस ग्राउंड पहले की मैशिस में कोई रन नहीं है जैसे ही आये 101 ठीक है और दूसरे मैश पर भी डैनी उजिस का नाम आया 58 बाकी जैक एडवार्स से है और दूसरे अनिस पर यह कोई बोलर से इनने से फाइदा नह है तो मैंने बता है हुए इस भी वाइड पर डिकेट में यह मैंने जादा एप्लाइड होते हुए देखा है डैनी उजिस हमेशा ही बड़े प्लेयर है ठीक है अगर आप एंड आप दा सीजन इनके स्टेटिस्टिक्स देखेंगे आपको दिखेगा कि यह बहुत ही बड़ अगर आप भीजने स्टेल से हमें फॉलो कर रहे हैं आपको बता होगा यह जो हंड्रेड वाला इन इसनों ने खेला था इस मैश में इनका सिलक्षन जो था ड्रीम 11 पर फिप्टीन से ट्वेंटी परसंट के भीतर था कैप्टन से की बात तो आप छोड़ी दीजे अभी परफॉर्मेंस इनका चलता जाता है पहले तीन या चार नाचस में आते आते चौथा या पाच आते जाते जाते इनका सिलक्षन परसंटेज बीस के आसफास आके गिरता है ठीक है और कैप्टन सी भी कोई कॉंसिर नहीं करता है लेकिन उसी टाइम पे स्पेशली सिर्णी के ग्राउंस में चाहे वो यह ग्राउंड हो या किसी और ग्राउंड पे हो डैनी लुजेस ने गियर पकर कर रखा है और ऐसा गियर पकरा है मतलब किसी ने अगर उनको टीम में रखा होगा बाकी एक दो बेजर परफॉर्मल नहीं भी रखती होंगे तब भी वो जीच जाते ह मतलब ऐसा हुआ है ठीक है और यह क्या है यह है अफ्जर्वेशन यह जो मैं चार साल से समझ दिए खेल रहा हूं मार्श कप को मतलब इस सीजन को छोड़के यह चार सालों में हर बार यह शीज ऑफ्जर्व कर रहा है और अगर आप लास सीजन से हमें फॉलो कर रहे होंगे तो यह शीज आपने भी देखी होगी ठीक है मतलब अगर आप पहले के तीन-चार मैशुमेंट करेंगे और आखिर के सीजन से में देखेंगे तो जमीन और आस्वार का फरक आजाएगा अभी यह बाद मैं क्यों बता रहा हूं यह बाद मैं इसी बता रहा हूं कल होगा अगर आपको मुश्मेफरोसा नहीं है आप बिल्कुल सेफ जा सकते हैं कोई दिकत वाली बात नहीं है और यह चीज आप यहां पर भी देखी सकते हैं आखरी दो मैंच में हें हेंडिक हुज के नाम आये हैं और काफी बड़े-बड़े नाम आये हैं और उसके पहले उनके अगर बारा में से सात बार 50 प्लस स्कोर है और इस सातों में से मिनिमम पांच या छे जो हंड्रेड हो या फिप्टी जो उनके आये है न वो आखीर के मैशिस में हैं नोटीस करो तीन फिप्टी प्लस स्कोर और चार हंड्रेड जो बताया कि जब वो खेलते हैं ऐसे लेबल सब्सक्राइब करें तक शेलते हैं कि क्याप्टन्स के अलबा कोई चारा भी नहीं वचता है लेकिन इन साथ मैचेस को छोड़के अगर आप बाकी के इनियुस को देखने जाएंगे जो मतलब 50 नहीं बने हैं तो वहां पे आपको उनका स्कोर 10-20 के भीतर देखने को मिल जाता लेकिन अगर आप परसंटेज देंगे रहा तो आपको यही चीज दिएगा कि सीजन के सुरुबात में हमेशा ही डैनिल हुजेस आपकी चार्ट सिजन में स्लो स्टार्ट करते हैं लेकिन एंड होते होते वह कुछ ऐसा करके जाते हैं जब आपको कुछ ऐसा देखने को मिलत है क्योंकि लास्ट चार्ट जो इनिए उनने खेला है भले ही डेड बॉल रिकेट हो तो ने उनमें से तीन में नन मनाया है ठीक है बाकी पैटर्सन है हेड़न कर इनके बार में कुछ चीजे मुझे बता नहीं होंगी क्योंकि मैंने कॉंसलर नहीं करा था कि इनको टीम इस त अब भी आए थी और इनका रोल भी बहुत ही अच्छी तर किसन ने दिवाया था और काफी अच्छा ओमेंटम गेंड कर रही है मानना पड़ेगा सीजन फिशले सिंसे जो मोमेंटम उनने गेंड़न कर रहा है अभी यह मोमेंटम पो बलकरार रह रख रहे है बाकी मैट शॉ अच्छे फर्म पर नहीं चल रहे है और यह मैं चीज बता रहा हूं पिछले सिजन से भी लेकिन इस मैच की दोनों हुई इनिक से बहुत मुश्किल था बैटिंग करना ठीक है वहां पी बैटर्सन ने काफी अची बैटिंग करी और इससे हम थोरा बाद आईडिया लगा सक यहां पर कुछ बता पाना मुश्किल है कि कॉन सिर्म आगे थी विक्टोडिया भी कह सकती है हमारे चांसे से लेकिन मुझे लगता है थोरा जदा अपस हो सकती है नियू साथ विस अगर बादिश नहीं होता है उनके पास चांसे जादा से बाकि कॉन वे हेडन कर नहां पर निकाला हो था जाक एरवार्स ने विक्टोड निकाले होए थे तो यह था सेविट्सिल का मैच जो इस डाउन पर हो है अगर आप देखना है क्योंकि सेम ही ग्राउंड है बले ही बाल अलग हो जाए लेकिन लगभग टीम भी सेम है ग्राउंड भी सेम है तो एक दिन का भी अब ही बात करें के बारे में और देही कौन कोंसे प्लेयर्स हमारे लिए इंपॉर्टन हो सकते हैं पहले बात करते हैं निव सौथ बेस के तरफ से तो टैनियन हुजेस और जैक एरवर्स मोस्टी ओपेन करने चाहिए मैट गिल्स का भी ऑप्शन है ओपेनिंग के लिए ले कि कर्टिस पेटर्सन है मोजे संद्रीकेस मैट इस मुस्टराबली मिडिल ओडर में आ जाएगा अगर मैट इस मिडिल ओडर में नहीं आते हैं तो वह ओपेनिंग करेंगे और जैक एडवर्स और नीचे आए बस यही बात है मिडिल ओडर में इंके बास कावी चारे आल्रा मैच में जो मैच आमने कॉफर करा था विक्टुलिया के साथ जो मैच हो नहीं था वहां से अभी में और यह मुझे बताया है कि जड़रत नहीं है यह आप खुश समझ सकते हैं एड़म जामपा जो लास्ट मास्कष का मैच खेले से तब वह खेले थे साओध अस्टलिया के ह बाकि हैरी कॉन में क्रिस्ट्रमें तन्वीर सांगा है तन्वीर सांगा के लिए बहुत अच्छा एक्स्पिरेंस होगा कि एडम जापबा के साथ वो स्टेज सेयर करेंगे यह फ्यूचन है ना स्रिफ रिकेट के बगी ऑस्ट्रिकेट के तो मुझे लगता है कि बहुत इंक्लूशन एडम जापबा का इंक्लूशन यह बहुत जाधा चेंज विडिंग करने वाला है मुझे लगता है नियूसादेस के परफॉर्मस पे ठीक है अच्छा हेडन करके वारा है मैं जो थुरा बात बात बताना था हेडन कर्ड जेनरली टीट्वेंटी स्पेसरिस्ट हुआ करते थे पिछले सीजन तक ठीक है इनको बीबिल में मौके मिले हैं मुझे कॉंफर्म पता नहीं है क्योंकि मैस खिलने का मौका मिला था नहीं लेकिन जितनी बार भी मौका मिला है इन्होंने हमेशा ही कुछ ना कुछ एफेक्ट डाला हुआ है ठीक है बैटिंग की ब बैटिंग है इनको अच्छा है सेफिट जिल का मैच जो हुआ था वहाँ पर जब यह बैटिंग करने आये थे टीम का सिच्वेशन उतना अच्छा नहीं था लेकिन वहां से इन्होंने काफी अच्छी बैटिंग करी है और मसुरेटी दिखाई है तो मोमेंटम इन्होंने भ पर पेसर जो है हेड़न कर होने चाहिए और छटे बोलर भी हेड़न कर ही होने चाहिए क्योंकि दैनियल साम्स, कॉन्वे, ट्रिमन ये तो इनके मेंटम होंगे ही उसके बाद हेड़न कर का नामबर मुझे लगता है आना चाहिए अगर काहीं वह किसी बोलर की जरुड़क प तो अच्छा हेड़न कर सकते हैं और मुझे लगता है छटा बोलिंग ऑप्शन भी यही होने वाले हैं अभी अगर इनको बोलिंग नहीं मिलता ही है समझे यह 500 बोलर से ही काम हो गया तब शायद थोड़ा बैकफायर कर भी सकता है इनका सेलेक्शन लेकिन मुझे लगता है क विक्टोरिया की बोलिंग की बात करेंगे तब आपको धिया कि उतना जादा भी इनका कुछ खास बोलिंग होने वाला है नहीं और पिछले सितर में लगबग इसी बोलिंग दाना के साथ वो आये थे कुछ खास उनका हुआ नहीं था तो इसलिए मुझे अगर नहीं अगर आप नहीं लेते हैं तब इनको लेना ही पड़ेगा ऐसी बात है ठीक है बोलिंग शायद नहीं कराएंगे कि अल्लेडी बहुत सारे बोलर्स है छे तो मैंने यहीं बता दिये मोझे सेंट्रिकेस बोलिंग करा सकते हैं ठीक है साथ अपसर यहां तो मुझे लगता है ज अगर बोलिंग कराते हैं मुझे लगता नहीं कराएंगे अगर कराते हैं तो और भी एफेक्टिवनेस इनका साथ हो सकता है उसके बाद डैनियल साथ मस्टाइब है एडम जांपा मस्टाइब है क्रिस्टिमें जैसे नहीं बताया था कि अपने पुराने टीम के आगश्में अपने देखा भी है काफी हत्ते काम पे आए थे बाकी जो अप्सें से हमारे बास हेडन कर और हैरी कॉनवे हैरी कॉनवे लास्ट बार जो इनको खेलने का मुका मिला था इस फॉर्मेट में कमाल का परफॉर्मस इंट करा था ठीक है मैंने ये लास्ट प्रेश के वीडियो अप्सें देखना है तो हेडन कर तो मेरे स्मॉल लिक स्वाट लिस्ट में कॉन कान आए कर्टिस पेटरसन मोजे संडी केस डैनियल सैंप एडम जांपर क्रिस्ट यहां से हो गए डैनियल हुजस अगर पॉसिबिलिटी है कि कि किसी प्लेयर कूपर आप चांस रहा जाते है बड़े प्लेयर के उपर तो वह एक ऑप्सन है अगर आप डैनियल हुजस छोड़ते हैं तो जैक इर्वर्स को ज़रूर से लेके चलिएगा तो छे यहां से हो गए और सातवा प्लेयर इन दोरों में से कोई है तो इन सातों में से छे या पांच या सात को हम लेके जाएंग कर सकते हैं से मूर को आपने देखा होगा शिक्रिट सिल में जो पहला मैंच अनों ने खेला था बहुत भड़ी आ बैटिंग करी थी हालाकि लास्ट में से खास कुछ नहीं कर पाई थे कुछ बात है इनके बाद में करेंगे पीटर हैंस को बात मैंट शॉर्ट जेक फ्रेज आप कह सकते हैं इसके अलाव आना जेक फ्रेजर मैंगरग मैंकेंजी हार्वे ये तो अंडर 19 खेला करते थे दो एक देर साल पहले रेगुलर कभी भी नहीं थे अभी क्यूंकि बहुत सारे प्लेयर्स अवेलेबल नहीं है इसलिए इनको खेलना पर रहा है ठीक है सैम इनने भी दिखाई है जेम सेमूर ये डेब्यू करने वाले हैं इनके बार में मैं ये बता सकता हूँ विक्टोरिय और डोमेश्टर सर्क्रीट में बहुत ही बड़े ट्राइड और ट्रस्टर वाले ये प्लेयर है इन ये थोड़ा बहुत बोलिंग भी कर सकते हैं थोड़ा जेम सेमूर कर सकते हैं मुझे लगता नहीं पड़े ये अगर पड़े तो ठीक है चांस कम है लेकिन ये बोलिंग करा सकते हैं मैं आपको ये रिवाइंड करवा दू जो नजन मिल लो बस्ट है आप इनको गल्ती से भी नहीं छोड़ सकते कमाल का मोमेंटम उन्होंने गेन क करके रखा हुआ है और और कोई आप्शन भी आपके बास बैटिंग सेसर में नहीं होगा विक्टोरिया के तरब से अगर हम एक्स्पीरियेंस के मामने बात करेंगे तो बाकि अगर मैं इनकी बोलिंग की बात करूं ठीक है पिछले सीजन में जादा मैंची स्खेल नहीं पा कि बैटिंग से अगर कही से वह 300 या उसके आसपा स्कोर बना भी देते हैं जो लीट करते थे मैट शॉर्ड या हैंड्स कॉम या जो नहीं जाके इनकी बोलिंग अच्छी नहीं होती थी जो नहीं अगर मैं इनकी बोलिंग की बात करूं तो चलिए बैटिंग सान का कर देंगे तो इन दोलों का 20 ओवर तो चलिए सही से निकल गया लेकिन उसके बाद 30 ओवर कौन निकालेगा और कैसर निकालेगा इसके उपर मुझे लगता है बहुत पराई क्वेश्चन मर्क अभी भी बना रहेगा अभी ये क्वेश्चन मर्क का एंसर क्या होगा ये हमें कल का मैस देखके ही बता चल जाएगा लेकिन मुझे लगता है यहां पर एक वीक्नेस मतलब हाइलाइटिंग वीक्नेस आज़ो है आपको देखने को मिल सकता है विक्टोरिया के तरफ से बैक्टिंग में बता दिया हैंड्सकॉम के अलावा और हैंड्सकॉम और कुछ तक ज जब पिछ में स्पिन को हिल रहा था स्पिनर्स विकर निकाल रहे थे तब भी मैट शॉट कुछ खास नहीं कर पाए नाहीं बैटिंग से नाहीं बोलिंग से हैंड्सकॉम का भी हमने वहीं चीज़ बताया हुए है कि इनका बेस परफॉर्मस कहां पर आता है आपने यह जाधा वीक होते ही दिख रही है और बहुत जाधा चांस है कि अगर विक्टोरिया पहले बैटिंग करे आपके काफी ओपोनेंट्स ऐसे आए जो न्यू साथ विस के बोलर्स को स्पेशली जांपा या डैनियल सैंप चैसे तो बड़े नाम वाले बोलर्स है उनको कैप्टे जाधी न्यू साथ वेस ही फेवरेट है तो मेरा सजीसन यही होगा आप चाहे छे प्लियर लो या साथ प्लियर लो मिनिमम मिनिमम तीन बोलिंग ओप्शन्स आपके टिम में जरूर से होने चाहिए क्रिस्ट्रमैन एडम जांपा डैनियल सैंप तो है ही अगर इसके साथ एक प्लियर लो मस्ट हाव है पैटिंसन के अलावा आपकी बास कोई बोलिंग उप्शन है नहीं चौथा पास्ट्रा प्लियर हम कौन-कौन से ले सकते हैं बैट शॉट के ऊपर आप ट्राइ कर सकते हो अगर आपको स्पेस मिल रहा है तो उसके बाद सेमूर का उप्शन है काफ बहुत जो इन बोलों में से एफेक्टिवनेस दिखाया था वो टॉट मर्फी न दिखाया था उम्मीत मत रखना कि इन बहुत ज़्यादा कुछ कर दिंगे एक ही विकेट साथ निकाले लेकिन एकां मेडन निकाल सकते हैं एकोनामिका बोलन सापो देखे जा सकते हैं और बै कुछ कंसिस्टेंसी तो इनने दिखाई थी नहीं बिछले सीजन में अभी भी मुझे बहुत जादा उम्मी दिनी से नहीं है उसको अगर चाहें तो ट्राइ कर सकते हैं अगर आपको क्लडिप बचाना हो या काईब स्पेस पेरेश करना हो तो आप कॉंसिडर कर सकते हैं नि सकते हैं उसको डैनियल सैम्स और जैक एरवार्ड जैसे आपसंस हैं यह पांचों मेरे शाल से सब के टीम में होंगे कर्डिस पैररसन है अगर आप उपर से टैनियल हुजेस को इग्नोर कर रहे हैं या कहीं पर चांस लिड़ा है तो सोच सकते हैं लेकिन बार बार यही बात आपको खटक जाएगी कि यहाँ पर विक्टोरिया की बोलिंग की बात हो रही है लेकिन फिर भी चलो जेम्स पैडिंसन है अगर कुछ एकाज जटके दे देते हैं तो क्या पता जो सोच हम रख रहे हैं वो काम पे आभी जाए हैं हैरी कॉन में बहुत बढ़े पंड बनने अगर आप जो मैं आपको पता है ना कि तीन चार बोलर साप लेकर चल सकते हैं तीन तो बोलर चलिए ट्रिबन मैं कॉंसलर करा हूं जांपा और डैनियल सां सब की टीम में होंगे चौथा बोलर को अप्शन जो है ना घरी कॉम बहुत अशी होने सब हो सकते हैं ठीक है अभी पता नहीं कि टीम को किस तरह से यूज करेंगी अभी देखना पड़ेगा वो बात लेकिन मुझे अच्छी आपसे नहीं आपके लिए बह सकते हैं उसको बहुत हैं तो यह नहीं सारी चीज़ें और सारी आले चीज वीडियो अगर बसंद आया हो तो लाइक जरूर करना सब किस मैश की फाइनल स्वान लिग की फूल टीम जो है वह आपको भी बिलने वाली है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा उस लिंक का इस्तेमाल कर सकते हो इसके लब अगर आप सर्च करोगे अपने टेलिग्राम के सर्च बार पे एड़ टीम्स पोर विन विदा बना के रखा हुआ है एक बैंटिटरी बैट्स पर हमें लेना है और उसके बाद भी एक प्लेयर का हमें जगह अभी फिल करना पड़ेगा ठीक है आपस्चन देखते है क्या क्या है घथो की कौन कौन से टियर मने रख़े हैं सेमूर को में रखा है चौथा प्लेयर विक्ट्यट्या के तरफ से हो सकता है कि यहीं 4 प्लेयर दिवें लेकर चलू बस स कर लो आ और जजन बेर वहां पे ऐसे रिस्क लेना थोड़ा हो सकता है इसलिए मैं नहीं ले रहा हूं अच्छा तो जेनुईन उपसंस क्या क्या है कर्टिस पेरटसन और डैनियन हुजेस जिन दोनों में से लोग स्मॉल लिग में लेंगे डैनियन हुजेस यूनिवर्सल पेक होने वाले हैं रेकॉर्स आपने देखे डैनियन हैं लेकिन मेरा एक ऑफजर बसन है जो मैं आपके सामने रखा है इवन आप से मूर को भी ड्रॉप कर सकते हो और इन दोनों को भी लेकर सकते हो वो भी सही ऑप्सर होगा तब आपके बास मैट शॉट इजी एवेलेबल हो जाएगी आप इनको भी लेकर सकते हैं यह भी बहुत ही डिसन कॉम्पिन लग रहा है लेकिन मैंने थोड़ा अलग करने का सोचा है और इसलिए मैं सायद पैटर्सन और हुजस में से एक को लेकर चलू अगर बैटिंग फर्स्ट हो रही है तो मैं थोड़ा चांस ही लूँगा आप कैसा कते हो हूँ और हुजस की ऊपर और पैटर्सन को लेलो और अगर चेस हो तो साथ मैं हुजस को लेकर चलू लेकिन क्याप्टन मैं कहई से नहीं बना रहा हूँ इम अभी साइब को बतारहूँ हो ठीक है सैट को ले रहे हैं यहां पर सेमोर को रखा था अब क्यों यहां पर मैट शॉट को नहीं रख रहा हूँ और किसके लिए मैट बचना हूँ वो एक सवाल है ठीक है देखो मैट शॉट को नहीं रखने का रीजन यह है कि मिल बंड के बाहर उनके पफामेंस अच्छे नहीं है यह चीज आमने सिफिट सिल के मैट भी ऑब्सर्व करा होगा बोलिंग कराएंगे बैटिंग कराएंगे और राउंडर है थो थोड़ा रिस्क तो रहे जाएगा ही लेकिन यह मैं चांस ले रहा हूँ अब ही मैं किसके लिए इस पर बचा रहा हूँ अगर बैटिंग फर्स्ट हो रही है निव सौथ वेस का तो हेडन कर को मैं जरूर एक बार ट्राइ करना चाहूँगा यह सिफिट सिफिट में उने काफ यशी बोलिंग करा हूँ है दोनों इस से लिकट निकाला हूँ है एक माद तर बोलिंग मिल सकते है इसलिए और अगर bowling first हो रही है तो Harry Conway बहुत ही decent option है लोग शायद भूले इवन आप bowling second में भी इनको लेकर चल सकते हो दिक्कत वाली बात नहीं है क्योंकि कही ना कही हम expect कर रहे हैं कि Victoria एक तरफा हाणने वाली है यहाँ पे चाहे बैटिंग से हो तो पूरी तरीके से हमारा टीम यहाँ पर टैक्ट हो चुगा है और यह combination भी सही है अगर आपको save जाना है आप यहाँ से Conway हटाएंगे, Save Mood हटाएंगे, Short लेंगे और Patterson को लेंगे Patterson ने सिफिट्सरी के दोनों ही नीस पर रन बनाया हुए है मोमेंटम उनके पास है और काफी अच्छा भी कर रहा था उन्होंने तो बिलकुल एक ट्राइबल ऑप्शन यह बने राएंगे कैप्टर भासकर आप्शन की बात करें मुझे सहम जी किस बिलकुल मेरे ली एक ऑप्शन बने रहेंगे कोई दिक्कत वाली बात यहां पर नहीं है फॉर्म को लेकर मैं डाउटफुल हूँ इसकी लिए मुझे थोरा सा खटक रहा यह चीज नहीं तो रिकॉर्ड्स आपने देखी लिए बहुत ही बढ़िया है जोनाथर मेरे लो बहुत ही डिसंट ऑप्शन है टीम भले ही हारे या कुछ करे लेकिन यह तो आपको दोनों दरफ से पॉइंट देखे जाएंगे इतना मुझे पक्का आपको इनको बहुत है बोलिंग भी बहुत है बोलिंग भी दस ओबर करने ही पड़ेगी बहुत हैं लेकिन रिकॉर्ड बता यह जो इनोने दो मैच खेले हैं मैंने आकरी चार साल में जो दिखा है दो मैच खेले हैं पॉर साओ अश्टरिया अगेंज्ट विक्टोरिया दोनों ही मैच पे इनोनी तीन लिके बीकर निकाले होये हैं और अभी की विक्टोरिया की टीम में लेकिन ये एक रिकॉर्ड है अगर आप देखना चाहते हैं तो तो ये तीन आपसेंस हैं जिनके सब आप जा सकते हो डैनियल साइम्स वगरा टीम में लग लग लो मुझे लगता नहीं कि इनके बहुत बहुत रिस्पॉंसिबिलिटी वाली है बागी ये कॉम्बिनेशन मुझे काफी सही लग रहा है ठीक है सिरफ अगर आपको स्वरा सेफ रहना है से मूर और कॉनवे के चकपर पैटर्सन और मैक शॉट अट कर लेना तो असादा सेफ आप रहे जाओगे तो यह रही सारी चीज़ें और सारी अलेस वीडियो अगर बसंद दया हो तो लाइक जरूर करना सब्सक्राइब पर लेना चैनल को टेलिग्राम चैनल पर जरूर जोइन हो जाना क्योंकि लाज़ वाली है तब तक के लिए बेश्ट लग पार दिस मैच एंगर वाइफ पर नाओ